Good morning dear children. Welcome to your Hindi class. Hindi second Nutan Gunjan. बच्चों, आज हम री से ऋषि के बारे में पढ़ेंगे। यह जो शब्द अक्षर लिखा है, यह हमारा री से ऋषि है। हम सभी ने यूकेजी कक्षा में भी पढ़ा था री से ऋषि। आइए अब हम जानते हैं री से ऋषि से संबंधित अन्य जानकारी। बच्चों, यह जो मात्रा आपको दिखाई दे रही है, ये मात्रा री से ऋषि की मात्रा है। बच्चों, री से ऋषि की मात्रा दिखने में छोटे सी जैसी होती है। चलिए अब हम इसका प्रयोग जानेंगे आगे। पहले यह चित्र देखिए। बच्चों, यह चित्र री से ऋषि का चित्र है। इसमें अभी हमने री से ऋषि को इसी प्रकार लिखा है। आइए आगे देखते हैं। यह चित्र री से ऋण का है। ऋण का अर्थ होता है किसी से उधार लेना, जैसे कि लोन लेना। आइए देखते हैं। यह चित्र री से ऋतु का है। ऋतु बोलते हैं बच्चों इंग्लिश में सीजन्स को, हिंदी में सीजन्स को क्या बोलते हैं? ऋतु बोलते हैं। आइए अब री से ऋषि की मात्रा का प्रयोग कैसे होता है यह जानेंगे। बच्चों, आपको पहले यह जानना होगा कि री री से ऋषि की मात्रा कैसे लगाई जाएगी। आइए जानते हैं। क जमा री बराबर क्री, ख जमा री बराबर ख्री, ग जमा री बराबर ग्री, घ जमा री बराबर ग्री, च जमा री बराबर चरी, छ जमा री बराबर छरी। बच्चों, अभी हमने यह कुछ उदाहरण देखे। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं, देखेंगे कैसे लिखते हैं री की मात्रा को शब्द बनाने के लिए। म जमा री जमा ग बराबर मृग, व जमा री जमा श जमा भ बराबर वृषभ। बच्चों, इस प्रकार हम री की मात्रा को शब्द बनाने के लिए प्रयोग करते हैं। चलिए अब हम कुछ उदाहरण देखेंगे। पहला उदाहरण है कृषक। बच्चों, कृषक बोलते हैं किसान को, जो खेती करता है। इंग्लिश में हम फार्मर बोलते हैं। दूसरा उदाहरण है घृत। घृत बोलते हैं बच्चों घी को, जो हम खाने में इस्तेमाल करते हैं। तीसरा उदाहरण है पृथ्वी। पृथ्वी बोलते हैं अर्थ को। बच्चों, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे, हम सभी पृथ्वी पर रहते हैं, हमारा प्लेनेट पृथ्वी है। दूसरा अन्य उदाहरण है कृषि। कृषि बोलते हैं खेती। कृषि बोलते हैं खेती को। ये आप चित्र में देख पा रहे हैं खेती को। आगे बढ़ते हैं। यह उदाहरण है गृह। गृह कार्य जैसा कि बोलते हैं, गृह कार्य मतलब होता है घर का काम और गृह मतलब होता है घर। देखिए आगे बढ़ते हैं। यह उदाहरण है वृक्ष। वृक्ष बोलते हैं ट्री को। बच्चों, ट्री को हिंदी में क्या बोलते हैं? वृक्ष। क्या बोलते हैं? वृक्ष। आइए आगे बढ़ेंगे। यह उदाहरण है मृग। मृग बोलते हैं डियर को। किसको बोलते हैं मृग? डियर को। चलिए बच्चों, हमने अब कुछ उदाहरण देखे, आगे बढ़ते हैं। Open your book page number thirty seven and let's do our book exercise and read the given words. री से ऋषि की मात्रा। पहला लिखा है ऋतु, मैंने बताया ऋतु बोलते हैं सीजन्स को। दूसरा लिखा है मृग। मृग बोलते हैं हिरण को या डियर को। आइए अब लिखा है अब पढ़ो। ये पढ़ना शुरू करते हैं। पहला शब्द है ऋतु। ऋतु का अर्थ होता है सीजन्स। ऋचा, यह किसी का नाम है। ऋषि, आपको मैम ने चित्र दिखाया था। रिजु, रिजु का अर्थ होता है सीधा, स्ट्रेट। लिखा है गृह, गृह होता है होम। मृग हिरन, वृक्ष ट्री, कृषक किसान। बच्चों, अब आपको एक बुक में अभ्यास कार्य दिया है, वो आपको अपनी बुक में सभी को करना है। ऊपर से सही शब्द चुनकर चित्रों के नाम लिखो। पहला चित्र, इसमें घर बना हुआ है। बच्चों, घर को कहते हैं गृह। दूसरा चित्र कृषक का है, किसान का। तीसरा चित्र वृक्ष का है, ट्री का। चौथा चित्र मृग का है, हिरण का। बच्चों, यह कार्य आपको अपनी बुक में करना है। Learn it well. Thank you.